नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका, देख रहे हैं ज्योतिष जरा हटके। मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend Santosh Santoshi. पीपल के पौधे की बहुत सारी कहानियां प्रचलित हैं, जिसको लेकर के हम भी अपने बचपन में आशंकित, सशंकित, भयाक्रांत रहा करते थे। गांव वाले घर के पास से थोड़ी सी दूरी पर एक पीपल एक पेड़ था, अभी भी है। तो खूब सारी कथाएं प्रचलित थीं। गर्मी की छुट्टियों में जब घर जाते थे तो छत पे सब एक साथ सोते थे, 20-25 बच्चे, हम सब एक ही एज ग्रुप के थे, एक एक दो दो साल छोटे बड़े सब थे, भैया भैया के लड़के। तो सब दिखाते थे, ओ पिपरा के निचवा देखा वहीं लाइट जरत बैठो, झूठ है। तो क्या कहते थे कि वहाँ <laughs> भूत नाचते हैं तो उनकी आंखों में लाइट जलती है। खैर, बचपना था। नतीजा ये निकलता था कि जब दसई के रहीम पहुंच गए हम, और साइकिल से दोपहरिया उधर से गुजरते थे तब भी हालत खराब हो जाती थी। उसके चक्कर में 4 किलोमीटर घूम के जाते थे। आलम यह हो गया था। सच्चाई क्या है, क्या है, क्या वाकई पीपल के पेड़ में भूत प्रेत जिन्न ब्रह्म आदि का निवास होता है? Question mark. का पिपरा के पेड़वा में चुड़ैलिया रहत है? Question mark. आत्माएं रहती हैं क्या? Question mark. अगर घर पर पीपल की छाया पड़ जाए तो क्या होगा? पीपल अगर उग आए अपने आप, एक छोटा सा होता है ना दीवार वगैरह में पीपल का पौधा उग गया तो क्या? अभी जहां हमने कल्चर वैली स्कूल के लिए जगह लिया था उसमें भी छत पर एक करीब हमारे ख्याल से 18-19 फीट का पीपल का पेड़ निकल आया था। और निकला कहाँ से था? उसकी जड़ जो छत से पानी का पाइप था जिससे पानी नीचे जाता, उस पानी की पाइप में उसका जड़ नीचे चला गया था जमीन के अंदर, और छत पे 18 फीट के आसपास था। क्या खुद काटा जा सकता है पीपल का पेड़? सफाई कर्मचारी भी आजकल नहीं काटना चाहते हैं। तो बहुत सारे ऐसे रहस्य वाले जो प्रश्न हैं आप लोगों के दिमाग में चलते हैं, बहुत सारा कंफ्यूजन होता है क्योंकि इस विषय से संबंधित बहुत सारी जानकारियां पूरे यूट्यूब पे मेरे ख्याल से करोड़ों में फैली होंगी हर एक भाषाओं में।
भैया यहाँ किताब की बात तो हम नहीं है करेंगे। जब आप चाहें कि किताब और शास्त्र लेकर आएं, अब इसमें चाहे आप हमें स्वयंभू कहिए या फिर दम्भू कहिए या फिर जो भी कहिए आप लोग। कुछ लोग कहते हैं ना ये स्वयंभू एक पंडित जी आ गए हैं, स्वयंभू कहते हैं जो खुद से प्रकट होता है। तो अब जो भी कहना है कहिए, हम हमारी सेहत पर असर नहीं पड़ता है। तर्क समझ में आए तो ताली बजाइएगा, ना समझ में आए तो दूसर का दरवाजा खटखटा लीजिएगा। हम अपनी रौ में बहते हैं जो हमारे हृदय में है, हम जिनके हृदय में हैं बस हमें उनसे सरोकार है। एक तार्किक जानकारी देता हूं, ज्योतिष जरा हटके कार्यक्रम का नाम ही यही है, लॉजिक स्पीक्स, जहां तर्क बोलता है। सबसे पहला प्रश्न जो सबसे ज्यादा प्रचलित होता है, पीपल और शनि का कनेक्शन। लॉजिक पे आएंगे हम। किसी भी किताब में खुला चैलेंज ये तर्क नहीं मिलेगा, क्योंकि यह स्पॉन्टेनियसली हमारे दिमाग से निकला। बाप रे बाप, इतनी बड़की अंग्रेजी, मतलब त्वरित तुरंत निकला है। यह हमारा नैतिक और मौलिक शोध है। नैतिक इसलिए क्योंकि यह नीतिगत होकर के आप तक पहुंचा रहा हूं, मौलिक इसलिए क्योंकि ये खास हमारा है। तारीख, ये वीडियो जब आप देख रहे हैं, तारीख और समय देख लीजिएगा। इस तारीख और समय के बाद अगर इस विषय और सामग्री को मैं कहीं भी पा गया किसी भी चैनल पर, तो सीधे-सीधे लीगल नोटिस जाएगा, क्योंकि ये हमारा इंटेलेक्चुअल कंटेंट है। किसी भी रूप में तोड़ मरोड़ के भी आप इसको पब्लिश नहीं कर सकते हैं। खींच दूंगा मैं, जैसे एक तो पंडित जी को खींचे थे हम मथुरा वाले को। क्या पीपल के पौधे में भूत रहते हैं? भूत माने स्पिरिट्स, आत्माएं, जिन, ब्रह्म, चुड़ैल, जो भी हो। क्वेश्चन मार्क था ना? उत्तर है हाँ। शॉक्ड? यस। पीपल के पेड़ के पास, पीपल के पेड़ के साथ एनर्जीज रहती हैं, दो राय नहीं, पॉजिटिव एंड नेगेटिव बोथ। इसके संकेत क्या है, अब इसका तर्क सुनिएगा। पीपल का पौधा एक ऐसा पौधा है जो 24/7 ऑक्सीजन रिलीज करता है, ऑक्सीजन छोड़ता है। जो आत्माएं होती हैं वो कार्बन डाइऑक्साइड से युक्त होती हैं, सफोकेटेड फील करती हैं। जहां भी आत्माएं रहती हैं, जिसके ऊपर आत्माओं का प्रभाव होता है, जिसके ऊपर स्पिरिट्स का प्रभाव होता है, नेगेटिव एनर्जी का, नेगेटिव वाइब्स का प्रभाव होता है, उनकी सांसें तेज चलती हैं।
तेज सांस लेते हैं, दैट मीन्स ऑक्सीजन की कमी रहती है इनके साथ। तो आत्माएं पीपल के पेड़ से अट्रैक्ट होती हैं क्योंकि ये पेड़ ऑक्सीजन 24 घंटे देते हैं, उन्हें वहां पर रिलीफ मिलता है। कभी भी पीपल के पेड़ के, देखिए जहां भी आत्माएं रहेंगी, याद रखिएगा, जहां भी आत्माएं रहेंगी, जहां भी स्पिरिट्स रहती हैं, जहां एनर्जीज रहती हैं, वहां एक बहुत नीरव शांति की अवस्था होती है, जैसे श्मशान घाट, कब्रिस्तान। आप जाओ, different type of silent you feel over there. बहुत अलग तरह की खामोशी, शांति, बहुत अलग तरह की, जिस शांति में थोड़ा सा डर होता है। अब आप कह सकते हैं कि मतलब लाश है, शमशान घाट है, तो डरना, लेकिन काहे का डर? वो उन, उनकी वाइब्स ऐसी होती हैं, उनका ऑरा ऐसा होता है। तो पीपल के पौधे के पास जो खामोशी है, जो शांति है, वो आत्माओं की होती है, वो भूत प्रेत आदि की होती है। नाम कुछ भी कह लीजिए आप। पीपल के पेड़ की छाया क्या पड़नी चाहिए? बिल्कुल भी नहीं। इस पर हमने कार्यक्रम पहले भी किया था। आप इस चीज़ को लेकर के थोड़ा सा अपने आप को संभालिएगा, समझाइएगा। पीपल के पेड़ की छाया किसी भी घर पर पड़ना शुभ नहीं हो सकता, वह घर नष्ट हो जाता है, उसका वंश खत्म हो जाता है। पीपल अगर खुद उगाए तो क्या काटा जा सकता है, उखाड़ा या तोड़ा जा सकता है? बिल्कुल कर सकते हैं। अगर आपकी हाइट से छोटा है पीपल का पेड़ तो आप उसे उठाकर कहीं लगाएं, नहीं लगा पाते हैं तो भी आपकी हाइट से छोटे पेड़ को आप खुद से काट सकते हैं, लेकिन उसकी जगह पे 2-3 पीपल के पौधे कहीं पब्लिक प्लेस पर आप जरूर लगा दीजिएगा। पीपल घर में क्या लगाया जा सकता है? बोनसाई के रूप में गमले के अंदर उसकी कटनी छटनी करके छोटा पेड़ लगाया जा सकता है। उसको जल दें, परिक्रमा करें, दिया जलाएं। कोई भी अगर कहता है कि पीपल का पेड़ घर में नहीं लगाया जा सकता, वो झूठ बोलता है। गमले में छोटा पौधा, पेड़ नहीं कह रहा हूं मैं, पौधा हर कीमत पे लगाया जा सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। आंख बंद करके लगाइए। आज जन्माष्टमी का भी दिन है। भगवान श्री कृष्ण ने गीता में स्पष्ट बोला है, वृक्षों में मैं पीपल हूं, कोई दिक्कत नहीं, आंख बंद करके लगाइए। हाँ, बहुत बड़ा पेड़ हो जाए, उसकी छाया पड़े, निगेटिव है, नहीं ठीक है, छोटा लगाया जा सकता है।
पीपल के पत्तों को तोड़ने के लेकर के भी कुछ दिक्कतें कुछ लोग बोलते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप विशेष परिस्थितियों में पीपल का पत्ता तोड़ सकते हैं। ये सब सारी बातें बाकी किंवदंती हैं, वहम है, आप इसमें मत पड़ें तो बेहतर है। पत्ता तोड़ा जा सकता है। पीपल के नीचे दिया, पीपल के नीचे तेल, पीपल के नीचे कुछ और चढ़ाना बिल्कुल किया जा सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। क्या पीपल के नीचे अशुद्धि में जा सकते हैं? महिलाएं नहीं जा सकती हैं। पीपल का वृक्ष सदैव पूजनीय रहा है। पीपल की लकड़ी बृहस्पति के रूप में समिधा में चढ़ाई जाती है। आप कतई अशुद्धि अवस्था में ड्यूरिंग पीरियड्स महिलाएं लड़कियां नहीं जाएं तो ही बेहतर है। इसको आप एक मूर्ति की तरह लीजिए। फिलहाल आज की जानकारी बस इतना ही। अच्छी लगेगी शेयर जरूर करिएगा। 10 मिनट का वीडियो हो गया है, आगे बढ़िए। फिलहाल हमें अनुमति दीजिएगा। 27, 28, 29 तारीख को आप अहमदाबाद मुलाकात कर सकते हैं। नमस्कार, टेक केयर, जय श्री राधे।